दोस्तों अगर आपका फ़ोन भी बहुत ज़्यादा हैंग होता है और इस वजह से आपके फ़ोन में कोई भी एप्लीकेशन सही से काम नहीं करता है, या फिर आप अपने फ़ोन में कोई भी गेम खेलते हो तो गेम बहुत ज़्यादा लैग होता है और इस वजह से आप बहुत ज़्यादा परेशान हो, तो भाई इस video में मैं आपको आपके फ़ोन के अंदर ही कुछ ऐसे Hidden Settings के बारे में बताने वाला हूं जिसका इस्तेमाल करके आप अपने फ़ोन के हैंगिंग प्रॉब्लम और लैगिंग प्रॉब्लम दोनों को Solve कर सकते हो। जी हाँ दोस्तों, इस सेटिंग्स को करने के बाद जो आपका फ़ोन है ना, लाइफ में कहीं भी हैंग नहीं होगा। और उसके बाद आप अपने फ़ोन में कोई भी गेम खेलोगे जैसे BGMI, free fire, कोई भी बड़ा से बड़ा गेम खेलोगे तो आपके फ़ोन में जो गेम है कहीं भी लैग नहीं होगा। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सिर्फ आपको अपने फ़ोन के अंदर खुद से कुछ नया सेटिंग्स करना होगा। तो चलिए उस सेटिंग्स के बारे में जानते हैं। उससे पहले मैं आपसे एक छोटा सा रिक्वेस्ट करता हूं, अगर हमारे चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और video को एक लाइक कर दें। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते हैं video को स्टार्ट। मेरा नाम है शिवम और आप देख रहे हैं Tech Shivam Soni YouTube channel. तो चलिए दोस्तों जानते हैं कि आप किस तरीके से अपने किसी भी फोन के हैंगिंग प्रॉब्लम और लैगिंग प्रॉब्लम दोनों को परमानेंटली कैसे Solve कर सकते हो, ताकि जो आपका फोन है ना वो कहीं भी हैंग ना हो और आप अपने फोन में कोई भी गेम खेलो तो गेम कहीं भी लैग ना हो। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, सबसे पहले आपको अपने फोन के अंदर सेटिंग्स को ओपन करना है, ठीक है। ओपन करने के बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है अबाउट फोन। यहाँ पर आप देख सकते हो, डायरेक्टली आपको अबाउट फोन के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है MIUI version, और ये दो नाम से होता है, किसी किसी फोन में होता है MIUI version या फिर किसी किसी फोन में होता है बिल्ड नंबर से। तो आप अपने फोन में देख लीजिए कि आपके फोन में किस नाम से है, ठीक है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस पर आपको सात बार टैप करना है और जैसे यहाँ पर आप सात बार टैप करेंगे तो आपके फोन में एक नया हिडन सेटिंग्स आ जाएगा जिसका नाम होता है डेवलपर ऑप्शन, और ये आपको बिल्ड नंबर या फिर MIUI number पर सात बार टैप करने के बाद ही आपके फोन में एक्टिवेट होगा, ठीक है। और ये सेटिंग्स आपको देखने को मिलेगा कहाँ, तो डायरेक्टली आपको बैक चले आना है, आपको अपने फोन के सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करोगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है एडिशनल सेटिंग्स। यहाँ पर आप देख सकते हैं, डायरेक्टली आपको एडिशनल सेटिंग्स के अंदर आ जाना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको डेवलपर ऑप्शन के नाम से, और इसी के अंदर आप अपने फोन के हैंगिंग प्रॉब्लम और लैगिंग प्रॉब्लम दोनों को परमानेंटली Solve कर सकते हो। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर आ जाना है और यहाँ पर हम सबसे पहले बात करेंगे फर्स्ट सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है ऑटोमेटिक सिस्टम अपडेट। यहाँ पर आप देख सकते हो। और ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर बंद होता है, और इस वजह से क्या होता है कि जो आपका फोन है ना वो बहुत जल्दी हैंग होने लगता है, क्योंकि हम अपने फोन को यूज करते हैं लेकिन अपने फोन को कहीं भी अपडेट नहीं करते हैं। और ये क्या करता है ना कि जैसे ही आपके फोन में अपडेट आएगा आपके पूरे सिस्टम को ये अपडेट कर देगा और आपके फोन में नया वर्जन आ जाएगा, और इस वजह से आपका फोन कहीं भी हैंग नहीं होगा और आप अपने फोन में कोई भी गेम खेलोगे तो गेम कहीं भी लैग नहीं होगा। तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है, ठीक है।
इसके बाद कोई भी अपडेट आएगा आपके फोन में नया वाला तो आपका फोन तुरंत उसे अपडेट कर लेगा। तो सबसे पहले इस सेटिंग्स को आपको अपने फोन के अंदर करना है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब सीक्वेंस सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है window animation scale, transition animation scale और एनिमेटेड ड्यूरेशन स्केल। यहाँ पर आपको तीन ऑप्शन मिलेंगे, लेकिन तीनों ऑप्शन एक ही काम करते हैं। ये क्या करते हैं ना कि आपके फोन में एनिमेशन क्रिएट करते हैं और जितना आपके फोन में एनिमेशन क्रिएट होता है उतना आपका phone hang करता है और कोई भी गेम खेलोगे तो गेम बहुत ज्यादा लैग होने लगता है, क्योंकि हमारे फोन में जितने भी एनिमेशन होते हैं ना वो हमारे फोन के सीपीयू पर ज्यादा लोड देते हैं और उस वजह से हमारा phone hang होने लगता है और गेम लैग होता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, डायरेक्टली आपको विंडो एनिमेशन स्केल पे टैप करना है और यहाँ पर आपको ऑफ कर देना है, ठीक है। इससे आपके फोन में कोई भी प्रॉब्लम नहीं होगा, लेकिन जितने भी बेकार के एनिमेशन क्रिएट होते हैं आपके फोन में वो सारा यहाँ पर बंद हो जाएगा और आपका जो फोन है कहीं भी हैंग नहीं होगा और गेम कहीं भी लैग नहीं होगा। तो ये सेकेंड सेटिंग्स आपको अपने फोन के अंदर जरूर करना है, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब थर्ड सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है force D X M S से ए, यहाँ पर आप देख सकते हैं, या फिर आपके फोन में होगा फोर फोर एक्स, यहाँ पर नीचे आप पढ़ सकते हैं कुछ इस तरीके से, फोर एक्स भी आपके फोन में हो सकता है, ये दो नाम से होता है। तो आप अपने फोन में देख लीजिए कि आपके फोन में किस नाम से है, ठीक है। तो ये कैसे काम करता है सबसे पहले मैं आपको इसके बारे में बताता हूँ। जैसे कि आपके फोन में रैम कम है, प्रोसेसर कम है और इस वजह से आपका फोन बहुत ज्यादा हैंग होता है, गेम बहुत ज्यादा लैग होता है, तो आपके फोन में ये प्रोसेसर को इंक्रीज कर देता है और ये आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर ही मिलेगा, आपके फोन में ये कहीं नहीं मिलेगा, ये हमारे फोन के अंदर हिडन सेटिंग्स होता है। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, इस सेटिंग्स को यहाँ से ऑन कर देना है, ठीक है। ऑन करने के बाद क्या होगा ना कि आपके फोन में अगर प्रोसेसर कम है और इस वजह से आपका phone hang होता है, गेम लैग होता है, तो ये आपके फोन के प्रोसेसर को इनहेंस कर देता है और उसके बाद आपका फोन कहीं भी हैंग नहीं होगा और गेम कहीं भी लैग नहीं होगा। तो ये सेटिंग्स आप अपने फोन में जरूर ऑन कर लीजिएगा, ठीक है। उसके बाद यहाँ पर हम बात करेंगे अब फोर सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है बैकग्राउंड प्रोसेस लिमिट, यहाँ पर आप देख सकते हो। और डायरेक्टली अगर आप इस पर टैप करते हो तो ये क्या होता है ना कि हम सभी के फोन के अंदर स्टैंडर्ड लिमिट पे सेट होता है, जिससे क्या होता है ना कि आपके फोन में जितने भी एप्लीकेशन है, 20 एप्लीकेशन, 30 एप्लीकेशन, जितने भी एप्लीकेशन आप अपने फोन में यूज करते हो वो सारा क्या होता है कि बैकग्राउंड में प्रोसेसिंग करता है स्टैंडर्ड लिमिट पे, बैकग्राउंड में रन करता है। और इस वजह से क्या होता है कि आपका फोन जो है वो तुरंत हैंग होने लगता है और आपके फोन में कोई भी गेम खेलोगे तो बहुत ज्यादा लैग होगा, क्योंकि अगर आप अपने फोन में कोई भी गेम खेल रहे हो और बैकग्राउंड में जितने भी एप्लीकेशन है वो रन करेंगे तो जाहिर सी बात है कि आपके फोन में गेम लैग होगा और मोबाइल बहुत ज्यादा हैंग होगा। तो यहाँ पर आपको करना क्या है, यहाँ पर आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस करना है, ठीक है।
इससे क्या होगा ना कि आपके फोन में जितने भी प्रोसेसिंग होते हैं बैकग्राउंड में वो सारा बंद हो जाएगा और आपका जो फोन है वो बिल्कुल फास्ट काम करेगा, दुगने फास्ट काम करेगा, क्योंकि ये हमारे फोन में किसी काम का रहता नहीं है, ये सिर्फ हमारे फोन के एप्लीकेशन को बैकग्राउंड में रन करता है, वो भी स्टैंडर्ड लिमिट पे, और उस वजह से हमारा फोन भी स्लो काम करता है और हैंग करता है, गेम भी लैग होता है, बहुत सारे प्रॉब्लम हो जाते हैं। तो यहाँ पर आपको नो बैकग्राउंड प्रोसेस करना है, ठीक है। अब यहाँ पर हम बात करेंगे फिफ्थ सेटिंग्स के बारे में। तो उसके लिए आपको करना क्या होगा, यहाँ पर आप थोड़ा स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पर एक ऑप्शन मिलेगा आपको जिसका नाम होता है notify about high risk features. यहाँ पर आप देख सकते हो, और ये हम सभी के फोन के अंदर बंद होता है, लेकिन ये हमारे फोन के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। अगर आप अपने फोन में इसे ऑन कर दोगे ना तो जैसे ही आपके फोन में कोई भी ऐसा हाई रिस्क फीचर्स होगा, जैसे कि एप्लीकेशन हो गया, कोई भी सेटिंग्स हो गया जो कि आपके फोन के लिए सही नहीं होता है, तो वो आपके फोन को तुरंत डिटेक्ट करेगा। तुरंत आपके फोन पे एक नोटिफिकेशन भेजेगा कि भाई ये जो एप्लीकेशन है आपके फोन के लिए सही नहीं है, या फिर ये जो सेटिंग्स है आपके फोन के लिए सही नहीं है, आप अपने फोन में इसे ठीक कर लीजिए। तो यहाँ पर आपको इस सेटिंग्स को ऑन कर देना है, ठीक है। ऑन करने के बाद जैसे ही आपके फोन में कोई भी हाई रिस्क फीचर्स होगा, एप्लीकेशन की वजह से, सेटिंग्स की वजह से कोई भी ऐसा फीचर्स होगा, तो आपके फोन में तुरंत डिटेक्ट करेगा और वो आपको एक नोटिफिकेशन भेज देगा कि भाई ये जो सेटिंग्स है वो आपके फोन के लिए सही नहीं है, आप अपने फोन में इसे ठीक कर लीजिए। तो ये सेटिंग्स आपको अपने फोन के अंदर जरूर करना है, जो कि सिर्फ आपको डेवलपर ऑप्शन के अंदर ही मिलेगा, ठीक है। और ये पांच सेटिंग्स करने के बाद जो आपका फोन है ना, लाइफ में कहीं भी हैंग नहीं करेगा। कितना भी आप अपने फोन में एप्लीकेशन यूज करो, कितना भी गेम खेलो, आपका फोन कहीं भी हैंग नहीं होगा। और जो गेम खेलोगे गेम कहीं भी लैग नहीं होगा। BGMI खेलो, फ्री फायर खेलो, या फिर कोई भी बड़ा से बड़ा गेम खेलो, गेम कहीं भी लैग नहीं होगा। तो यही पांच सेटिंग्स आपको अपने फोन के अंदर करना है, ठीक है। तो ये सेटिंग्स आपको कैसा लगा हमें कमेंट में जरूर बताइएगा। I hope कि आपके लिए वीडियो बहुत ज़्यादा यूजफुल साबित हो तो वीडियो को लाइक कर दें, सभी दोस्तों के पास शेयर कर दें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें। तब के लिए जय हिंद, टेक केयर, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।